नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल ज्योतिष जतन में। आज हम बात करेंगे बुधवार के दिन भगवान गणेश को खुश करके उनसे धन वृद्धि, व्यापार वृद्धि, नौकरी में उन्नति का आशीर्वाद पाने के सफल और प्रभावशाली उपायों की। जी हाँ दोस्तों, भगवान गणेश ही तो हैं, व्यापार में विस्तार कराते हैं और धन के भंडार भरते हैं और हमारी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपके व्यापार नौकरी को पंख लगाने वाला है। भगवान गणेश जी की पूजा के लिए बुधवार का दिन हमारे शास्त्रों में बताया गया। गणेश जी को प्रथम पूज्य देव और व्यापार धन का अधिपति देव माना गया। अतः सुख और अपार धन वैभव अपने भक्तों को गणेश जी महाराज प्रदान करते हैं। ऐसा माना जाता है गणेश जी की सच्चे दिल से कोई भी व्यक्ति पूजा करता है या उससे संबंधित कोई भी धर्म कर्म करता है तो सारे रुके हुए काम बिगड़े काम बन जाते हैं। व्यापार दुकान में बिक्री बढ़ाते हैं, घर परिवार में सुख संपत्ति बढ़ाते हैं, नौकरी में स्थायित्व देते हैं। तो चलिए हम आपको बुधवार के दिन करने वाले चार उपाय बताते हैं जो आपको आर्थिक लाभ के साथ साथ आपके जीवन में उन्नति प्रदान करेंगे और आपके लड़के लड़की के शीघ्र विवाह की कामना पूर्ण करते हैं। सबसे पहला उपाय बहुत ही महत्वपूर्ण और प्रभावशाली उपाय जो आपको बुधवार के दिन ही करना है। इसके लिए एक हरे पान का साफ सुथरा पत्ता लेके धो लें और गंगा जल से शुद्ध कर लें। बाद में उस पान के पत्ते को अपने घर के मंदिर में भगवान गणेश की प्रतिमा के आगे रखकर उस पान के पत्ते पर एक साबुत सुपारी, पांच हरी इलायची, दुर्वा के साफ सुथरे पांच तिनके पान के पत्ते पर रख दें। अब आप पान के पत्ते को बांध लें, बीड़ा बना लें। पान को इस तरीके से बांधें कि वो खुल न जाए, जिसे सुपारी, इलायची, दुर्वा वगैरह गिर न जाए, और मोली लपेट दें, कलावा लपेट दें। बाद में इस पान के पत्ते की पूजा पाठ करें, धूप बत्ती दिखाएं। अब आप उस पान के पत्ते को, बंधे हुए पान के पत्ते को कांच के सादे प्लेन गिलास में डाल दें और उस गिलास में पानी भर दें। अब आप उस गिलास को आप अपने घर के मंदिर में भगवान गणेश जी की फोटो या मूर्ति के समक्ष रख दें और सात दिन में भगवान गणेश जी के चमत्कार साक्षात महसूस करेंगे। यदि आप इस गिलास को अपने व्यापार स्थल, दुकान, फैक्ट्री में भी रख दें तो आपकी दुकान में सात दिनों में ही ग्राहकों की भीड़ लग जाएगी। फैक्ट्री में रखेंगे तो फैक्ट्री में बनने वाला सारा सामान बिक जाएगा। ध्यान रखने वाली बात यह है कि गिलास के पान युक्त पानी को आप अगले बुधवार को किसी पीपल के पेड़ में अर्पण कर दें और यही प्रयोग नई सामग्री के साथ करें। लगातार चार बुधवार तक करते रहें। इस प्रयोग से गणेश जी महाराज आपको मालामाल बना देंगे। यदि आपके परिवार की किसी भी कन्या की शादी सगाई में अड़चने या बाधाएं आ रही हो, बात बनते बनते बिगड़ जाती हो, तो बुधवार के दिन एक नारियल पर हरे रंग का रुमाल बांधकर किसी गणेश मंदिर में भगवान गणेश जी को अर्पण करें। वह अपनी कन्या के सुयोग्य वर के साथ शादी होने का वर मांगे।
नारियल के साथ बूंदी के लड्डू का प्रसाद मंदिर में आने वाले भक्तों में बांटें। इस प्रयोग से इसे गणेश भगवान अति प्रसन्न होकर आपको जल्दी वरदान प्रदान करेंगे। तीसरा उपाय, यदि आप किसी समस्या से परेशान हो, किसी भी समस्या से परेशान हो या दुश्मन विरोधियों से परेशान हो, कई ऐसी भी समस्याएं होती है जो आप बता नहीं सकते हो या किसी रोग चिंता से परेशान हो, तो बुधवार के दिन एक सादे कागज पर उस समस्या को लिखे। कोई भी समस्या हो, रोग हो तो रोग लिखे, दुश्मन हो तो दुश्मन का नाम लिखे, कर्ज परेशान कर रहे हो तो karj mukti लिखते हैं। अब उस कागज को आप समेट कर भगवान गणेश के मंदिर में ले जाएं और वहां पूजा पाठ करने के बाद मंदिर के बाहर आकर उस कागज को जला दें। आप विश्वास रखें, भगवान गणेश जी की कृपा से आपको सारी समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा। दुश्मन अपने आप दोस्त बन जाएंगे। जब तक आपकी समस्या का समाधान न हो जाए, यह प्रयोग हर बुधवार को करते रहें। चौथा उपाय है, यदि आप धन की तंगी से जूझ रहे हो, पैसों की कमी के कारण छोटी-छोटी चीज़ों के लिए भी आपको तरसना पड़ता हो, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। हम आपको ऐसा उपाय बता रहे हैं जिससे धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाएगी, साथ ही परिवार में सुख समृद्धि बनी रहेगी। शुक्ल पक्ष के किसी बुधवार को आप ये उपाय कर सकते हो। इसके लिए दो मिट्टी के बर्तन लेकर, दो मिट्टी के कोरी मिट्टी के बर्तन लेकर, एक बर्तन में सवा किलो हरे मूंग की दाल और दूसरे बर्तन में सवा किलो डेले वाला साबुत नमक भर दें। बाद में इन दोनों बर्तनों को आप घर की उत्तर दिशा की तरफ किसी भी सुरक्षित जगह या साफ जगह में रख दें। इस उपाय को करने से परिवार में धन की आवक बढ़ जाएगी और माता लक्ष्मी का स्थायी रूप से वास होगा आपके घर में। लेकिन ध्यान रहे, ये उपाय आपको गुप्त रूप से करना है। ये बर्तन रखे हुए जो बर्तन है, मिट्टी के बर्तन है, किसी को दिखाई नहीं देने चाहिए। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की, जय माता की।